अथ श्रीदुर्गासप्तशती दशमोऽध्यायः शुम्भ-वध ध्यानम। ओम उत्तप्तहिमरुचिरा रविचंद्रवहनी नेत्रा धनुष्युताङ्गुकुष्पाशशूलं रम्यैर्भुजैश्चर्दधती शिवशक्तिरूपा कामेश्वभरी हृदि भजामि धृतेन्दुलेखा। मैं मस्तक पर अर्धचंद्र धारण करने वाली शिवशक्ति स्वरूपा भगवती कामेश्वरी का हृदय में चिंतन करता हूँ। वे तपाए हुए सुवर्ण के समान सुंदर हैं। सूर्य, चंद्रमा और अग्नि ये ही तीन उनके नेत्र हैं तथा वे अपने मनोहर हाथों में धनुष, बाण, अंकुश, पाश और शूल धारण किए हुए हैं। ओम ऋषिरुवाच एक निशुंभ निहत वा भ्रातृप्राण सम्मितम हनुमान्ना बल चैव शुभाय क्रुधोद्वीदव चह। दो ऋषि कहते हैं, एक राजन अपने प्राणों के समान प्यारे भाई निशुंभ को मारा गया देख तथा सारी सेना का संहार होता जान शुंभ कुपित होकर कहा, दो बलावलेपादुष्टे त्वं मा दुर्गे गर्वमा वह अन्यासा बलमाश्रित्य युद्ध से यातिमान्नी। तीन दुष्ट दुर्गे, तू बल के अभिमान में झूठ मूठ का घमंड न दिखा। तू बड़ी मानिनी बनी हुई है, किंतु दूसरी स्त्रियों के बल का सहारा लेकर लड़ती है। तीन देव्योवाच चार एक अहम जगत्यत्र द्वितीया का ममाप्रा पश्यहिता दुष्ट मय्येव विशन्त्यो मद्विभूत्या। पांच देवी बोली, चार ओ दुष्ट, मैं अकेली ही हूँ, इस संसार में मेरे सिवा दूसरी कौन है? देख, ये मेरी ही विभूतियां हैं, अतः मुझ में ही प्रवेश कर रही हैं। पांच ततः समस्तास्ता देव्यो ब्रह्माणि प्रमुखालयम तस्या देव्यास्तनो जगमुरे कैवासियत छह तदनंतर ब्रह्माणी आदि समस्त देवियां अंबिका देवी के शरीर में लीन हो गईं। उस समय केवल अंबिका देवी ही रह गईं। छह देव्योवाच सात अहम विभूत्या बहुभिरेह रूपैर्यदा स्थिता तत्सहृत मयैकैव तिष्ठाम्याजो स्थिरो भव। आठ देवी बोली, सात मैं अपनी ऐश्वर्य शक्ति से अनेक रूपों में यहाँ उपस्थित हुई थी, उन सब रूपों को मैंने समेट लिया, अब अकेली ही युद्ध में खड़ी हूँ, तुम भी स्थिर हो जाओ। आठ ऋषिरुवाच नौ ततः प्रववृते युद्धम देव्याः शुभस्य चोभयोः पश्यता सर्वदेवानां सुराणां च दारुणम। दस ऋषि कहते हैं नौ तदनंतर देवी और शुंभ दोनों में सब देवताओं तथा दानवों के देखते देखते भयंकर युद्ध छिड़ गया। दस शर्वर्षयः शितयः शस्त्रस्थास्त्रैश्चेचिव दारुणयः तयोयुधं भूद्भूयः सर्वलोक भयंकरम। ग्यारह बाणों की वर्षा तथा तीखे शस्त्रों एवं दारुण अस्त्रों के प्रहार के कारण उन दोनों का युद्ध सब लोगों के लिए बड़ा भयानक प्रतीत हुआ। ग्यारह दिव्यान्यस्त्राणि शतशो मुमुचे यान्यथाम्बिका बभंजतानि दैत्येन्द्रस्तत्प्रतिघात कर्तृभ्यः। बारह उस समय अंबिका देवी ने जो सैकड़ों दिव्य अस्त्र छोड़े, उन्हें दैत्यराज शुंभ ने उनके निवारक अस्त्रों द्वारा काट डाला। बारह मुक्तानि तेन चास्त्राणि दिव्यानि परमेश्वरी बभंज लीलैवोग्रहु तारांकन नकारोच्चारणाद्भ्यः। तेरह इसी प्रकार शुंभ ने भी जो दिव्य अस्त्र चलाए, उन्हें परमेश्वरी ने हुंकार शब्द के उच्चारण आदि द्वारा खिलवाड़ में ही नष्ट कर डाला। तेरह ततः शरशतर्देवी माच्छादयत सोसुर सापी तत्कुपिता देवी धनुश्चिच्छेद चेशुभे। चौदह तब उस असुर ने सैकड़ों बाणों से देवी को आच्छादित कर दिया। ये देख क्रोध में भरी हुई उन देवी ने भी बाण मारकर उसका धनुष काट डाला। चौदह छिन्ने धनुषी दैतेन्द्रस्तथा शक्तिम थादे चिच्छेद देवी चक्रेण ताम्प्यस्य करे स्थिताम। पंद्रह धनुष कट जाने पर फिर दैत्यराज ने शक्ति हाथ में ली, किंतु देवी ने चक्र से उसके हाथ की शक्ति को भी काट गिराया। पंद्रह ततः खड्गमुपादाय शतचंद्रम च भानुमत अभ्यधावतदा देवी दैत्यानामधिपेश्वरः। सोलह तत्पश्चात दैत्यों के स्वामी शुंभ ने सौ चांदवाई चमकती हुई ढाल और तलवार हाथ में ले उस समय देवी पर धावा किया। सोलह तस्याप्तत एवाशु गम चिच्छेद चंडिका धनुर्मुक्तया शितर्बाणश्चवम चाकक्रामलम। सत्रह उसके आते ही चंडिका ने अपने धनुष से छोड़े हुए तीखे बाणों द्वारा उसकी सूर्य किरणों के समान उज्ज्वल ढाल और तलवार को तुरंत काट दिया। सत्रह हताश्वः स तदा दैत्यश्छिलन्धन्वा विसारथी जग्राह मुद्गर घोरमम्बिका निधनोद्यतः। अठारह फिर उस दैत्य के घोड़े और सारथी मारे गए। धनुष तो पहले ही कट चुका था, अब उसने अंबिका को मारने के लिए उद्यत हो भयंकर मुदगर हाथ में लिया। अठारह चिच्छेदाप्तस्य मुदगर निशितः शरयः तथापि सोभ्यधावता मुष्टिमुद्यम्य वेगवान। उन्नीस उसे आते देख देवी ने अपने तीक्ष्ण बाणों से उसका मुदगर भी काट डाला, तिस पर भी वह असुर मुक्का तानकर बड़े वेग से देवी की ओर झपटा। उन्नीस समुष्टिन पाट्यामास हृदये दैत्यपुंगवः देव्यास्तम चापी सा देवी तलेनोरस्यताद्यत। बीस उस दैत्य राज ने देवी की छाती में मुक्का मारा, तब उन देवी ने भी उसकी छाती में एक चांटा जड़ दिया। बीस तल प्रहाराभिहतो निपपात महीतले स दैत्यराजः सहसा पुनरेव तथथितः। इक्कीस देवी का थप्पड़ खाकर दैत्यराज शुंभ पृथ्वी पर गिर पड़ा, किंतु पुनः सहसा पूर्ववत उठकर खड़ा हो गया। इक्कीस उत्पत्य च प्रगृह्योचैर्देवी गगनमास्थितः तत्रापि सा निराधारा युयुधे तेन चंडिका। बाईस फिर वो उछला और देवी को ऊपर ले जाकर आकाश में खड़ा हो गया। तब चंडिका आकाश में भी बिना किसी आधार के ही शुंभ के साथ युद्ध करने लगी। बाईस नियुद्धम खे तदा दैत्यश्च धंडिका च परस्परम चक्रतुः प्रथम सिद्धम युनिविस्मयकारकम। तेईस उस समय दैत्य और चंडकाकाश में एक दूसरे से लड़ने लगे। उनका वह युद्ध पहले सिद्ध और मुनियों को विस्मय में और डालने वाला हुआ। तेईस ततो नियुद्धम सुचिरा कृत्वा तेनाम्बिका स उत्पात्य भ्रामामास चिक्षेप धरनीतले। चौबीस फिर अंबिका ने शुंभ के साथ बहुत देर तक युद्ध करने के पश्चात उसे उठाकर घुमाया और पृथ्वी पर पटक दिया। चौबीस सक्षिप्तो धरनीन प्राप्य मुष्टिमुद्यम्य वेगित तारांकन अभ्यधावत दुष्टात्मा चंडिका निधनेच्छया। पच्चीस पटके जाने पर पृथ्वी पर आने के बाद वह दुरात्मा दैत्य पुनः चंडिका का वध करने के लिए उनकी ओर वेग से दौड़ा। पच्चीस तमायात ततो देवी सर्वदैत्य जनेश्वरम जगत्या पाट्यामास भित्वा शूलेन वक्षसी। छब्बीस तब समस्त दैत्यों के राजा शुंभ को अपनी ओर आते देख देवी ने त्रिशूल से उसकी छाती छेदकर उसे पृथ्वी पर गिरा दिया। छब्बीस स गतासु पपातोर्व्या देवी शूलाग्रविक्षत चालन सकला पृथ्वी साब्धद्वीपा सपर्वताम। सत्ताईस देवी के शूल की धार से घायल होने पर उसके प्राण पखेरु उड़ गए और वह समुद्रों, द्वीपों तथा पर्वतों सहित समूची पृथ्वी को कपाता हुआ भूमि पर गिर पड़ा। सत्ताईस तत् प्रसन्नम खिल हते तस्मिन् दुरात्मनि जगत स्वास्थ्यम तिवाप निर्मल चाभवन्नभ। अट्ठाईस तदनंतर उस दुरात्मा के मारे जाने पर संपूर्ण जगत प्रसन्न एवं पूर्ण स्वस्थ हो गया तथा आकाश स्वच्छ दिखाई देने लगा। अट्ठाईस उत्पातमेघा सोल्काये प्रागासंस्ते शम ययु सरितों मार्गवाहिन्यस्तथा संस्तत्र पातिते। उनतीस पहले जो उत्पात सूचक मेघ और उल्कापात होते थे वे सब शांत हो गए तथा उस दैत्य के मारे जाने पर नदियां भी ठीक मार्ग से बहने लगीं। उनतीस ततो देवगणाः सवे हर्षनिर्भरमानसाः बभूवुर्निहते तस्मिन् गंधर्वा ललितम जगुः। तीस उस समय शुंभ की मृत्यु के बाद संपूर्ण देवताओं का हृदय हर्ष से भर गया और गंधर्व गण मधुर गीत गाने लगे। तीस अवादंस्थयान्ये ननृतुश्चावप्सरोगणाः ववुः पुण्यास्था वाता सुप्रभो भूदेवाक्रा। इकतीस जज्वलुश्चाग्नयः शांताः शांता दिग्स्नित्स्वनाः। ओम बत्तीस दूसरे गंधर्व बाजे बजाने लगे और अप्सराएं नाचने लगीं, पवित्र वायु बहने लगी, सूर्य की प्रभा उत्तम हो गई। इकतीस अग्निशाला की बुझी हुई आग अपने आप प्रज्वलित हो उठी तथा संपूर्ण दिशाओं के भयंकर शब्द शांत हो गए। बत्तीस इति श्रीमार्कण्डेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी माहात्म्ये शुम्भवधो नाम दशमोऽध्यायः। दस उवाच। चार अर्धश्लोका एक श्लोका सत्ताईस एवं बत्तीस एवमादितः पाँच सौ पचहत्तर। इस प्रकार श्री मार्कंडेय पुराण में सावर्णिक।
मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में शुम्भ-वध नामक दसवां अध्याय पूरा हुआ। दस।